तो प्यारे बच्चों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल HP Tucson Classes में ये सर्कुलर CBSC के द्वारा प्रवाइड किया गया जो की 6th April 2023 डेट का है जिसमें Class 9th to 12th का जो न्यू सेशन स्टार्ट हुआ है उसमें जो पेपर पैटर्न है उसमें कुछ चेंज करते हैं स्टुडेंट उनके एक्जाम में MCQ टाइफ ही कोशन मिलते हैं तो अभी से उनकी प्रैक्टिस अच्छे से हो सके आगे उनको किसी प्रकार की दिक्कत नहों इसलिए ये बदलाव किया गया है ठीक है तो यहां से ध्यान से आप देख सकते हो 9th 10th 11th and 12th तो सबसे प ठीक है अब्जेक्टिब कोशन थे 20% सोर टाइप और लोंग टाइप कोशन आसर थे 40% यह लाश्ट येर का है ठीक है ना 2022-23 यहां पर मेंशन किया गया अकाइडमिक सेशन 2023-24 जो की आप दोगे तो यहां पर मेंशन किया गया कॉंपिटेंसी फोकस्ट कोशन जो हैं वो भी किम से-कीव थाइप में केस बेश्ट में सार्इजट भी कोशन हो सकते हैं सोर्समेंस भी हो सकते हैं जो कि होंगे 50% कितने परसेंट 50% यहां पर लिखा सेलेक्ट रिस्पॉंच टाइप कोशन यानी किлем सीज्चु स्य ऑ सब्सक्राइब के लिए है जो कि आपको समझना बहुत जरूरी है इसके बाद में गर हम बात करें क्लास 11 एंड 12 के लिए थे लाश्ट यहर का एक एडमिक सेशन 2022-23 जिसमें यहां पर competency best question थे 30 परसंट, objective question 20 परसंट and short and long type question 50 परसंट थे अकएडमिक सेशन 2023-24 की बात करें तो competency focused question आपके 40 परसंट क्यों होंगे जिसमें case based question, source based question भी होंगे और select response type question यानि mcq type में 20% होंगे इसके बाद में constructed response questions जिसमें short and long type question होंगे 40% तो मतलब की 40% आपके यह हो जाएंगे 20% यह है mcq type में 40% short and long type question है तो यह 40% प्लस यह 20% हो जाएगा 60 और उसके बाद में यह 40% यानि 100% आपके question complete हो जाएंगे ठीक है तो total overall मिला कर 40% आपका competency focused question हो जाएगा 20% mcq and 40% short and long type question 40 plus 20 plus 40 total आपका हो जाएगा 100% ओके यह 11th and 12th के लिए same ऐसे ही यह 9th and 10th के लिए ठीक है यह भी 50% 20% 30% 50 20 plus 30 कितना हो जाएगा यह आपका 100% यह भी complete हो जाएगा ठीक है यह चीज़ आपको ध्यान में रखना है clear है तो यह information आपको देने थी यह जानकारी अपने तक ही सीमित मत रखना अपने दोस्तों को भी share कर देना क्योंकि जो changes हुए है आपके 9th to 12th session 2023-24 में वो आपको जानना बहुत जरूरी है ठीक है तो इतना था इस वीडियो में आई हो पूरी बात समझ में आ गई होगी फिर भी कहीं पर doubt है तो comment कर सकते हो वीडियो अपने दोस्तों को भी share कर दो ताकि वो भी समझ सकें new changing क्या हुई है तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगर किसी प्रकार का doubt है तो comment कर सकते हो thank you for watching this video and take care